नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Pradeep Chauhan और आप देख रहे हैं मेरा चैनल khabarhaat। यूं तो वक्त आपके साथ लाइव जुड़ने का होता है, लेकिन आज मैं कहीं ट्रैवल कर रहा हूं, घर पे नहीं हूं, तो इसलिए एक वीडियो के सहारे आपसे जुड़ने की कोशिश कर रहा हूं। दरअसल वीडियो उसी कड़ी का दूसरा भाग समझ लीजिए जो कल रात को वीडियो था, जो राहुल गांधी को सुप्रीम कोर्ट से राहत मिली, उसके मायने क्या है। लेकिन इस वीडियो में मैं आपसे ये बात करना चाहूँगा कि राहुल गांधी का इस केस से बाहर निकलना या यूं कहें कि कन्विक्शन पर रोक लगना कांग्रेस के लिए कितना ज़रूरी था, और साथ ही ये भी जानेंगे कि इंडिया के लिए ये जो कन्विक्शन पर रोक है ये क्या मायने रखती है। तो शुरुआत क्यों ना फिर इंडिया से ही की जाए। देखिए, कन्विक्शन पर रोक लगी राहुल गांधी की। Satyamev Jayate कह रहा है पूरा इंडिया। क्यों कह रहा है? वो इसलिए कह रहा है कि दरअसल ये नोट कीजिए आप, जब से इंडिया बना है ये इंडिया की मोदी सरकार पर पहली जीत है, और जीत भी कोई छोटी मोटी नहीं, बहुत बड़ी जीत। यानी कि उस इंडिया ग्रुप के सबसे बड़े चेहरे को जो चुनाव से ही बाहर करने की एक साजिश रची गई थी, उस साजिश को बहुत बड़ा झटका लगा, उस साजिश का पर्दाफाश हो गया। इसलिए जाहिर सी बात है कि ये जीत इंडिया की जीत भी है, कांग्रेस की तो है ही, लेकिन इंडिया की भी बहुत बड़ी जीत है। ममता बनर्जी जब कहती हैं कि हम सबके फेवरेट राहुल गांधी, तो आप समझिए कि उस बात के बहुत बड़े मायने होते हैं। जब स्टालिन राहुल गांधी को थिरु कहकर बुलाते हैं तो उसके मायने बहुत बड़े होते हैं। जब फारूक अब्दुल्ला राहुल गांधी को गेम चेंजर कहते हैं और नेशन हीरो कहते हैं, उसके मायने बहुत बड़े होते हैं। और इन्हीं सब मायनों के बीच में ये राहुल गांधी का मोदी पर जीत, चाहे वो सुप्रीम कोर्ट में ही सही, लेकिन राहुल की जीत और मोदी की हार कही गई है ना कल शाम से लेके, ये एक बहुत मायने रखती है इंडिया के बूस्ट के लिए, और इंडिया जो गठबंधन है उसको आगे बढ़ने में बहुत कामयाबी जो है ये बहुत बड़ा रोल अदा करेगा ये फैसला। अब इसमें चार चांद उस वक्त लगेंगे अगर दिल्ली पे जो अधिनियम लाए हैं, अध्यादेश लाए हैं केंद्र सरकार, अगर ये इंडिया ग्रुप राज्यसभा में उसे गिराने में कामयाब हो जाता है, तो आप मानिए कि वो दूसरी जीत गिनी जाएगी इंडिया की मोदी सरकार पे, एनडीए पे नहीं, मोदी सरकार पे। अब बात करते हैं कि कांग्रेस के लिए क्यों बेहद ज़रूरी था ये राहुल गांधी का इस केस से बाहर निकलना या इस सज़ा पर रोक लगना या इस जो राहुल गांधी जो अपील कर रहे थे उस पर उनके फेवर में फैसला आना। बहुत दिनों से ये बात मैं भी करना चाहता था, लेकिन कह नहीं पाया, क्योंकि मुझे लगता था कि कहीं ना कहीं उम्मीद है नेगेटिविटी ना फैल जाए या नेगेटिव लोग ये ना समझे कि मैं नेगेटिव न्यूज़ हूँ, नेगेटिव बातें करता हूँ, गोदी मीडिया बन गया हूँ। इसलिए मुझे लगा कि सही वक्त पे इस बारे में बात करनी चाहिए, तो अब वक्त सही आ चुका है। देखिए, मेरी राय में अगर राहुल गांधी को इस सज़ा से मुक्ति नहीं मिलती या इस सज़ा पर रोक नहीं लगती तो राहुल गांधी चुनाव नहीं लड़ पाते, ये भी तय था। लोकसभा की सदस्यता तो चलो छोड़िए, राहुल गांधी ने खुद ही कह दिया था कि अगर मैं लोकसभा में नहीं भी हूँ, लोकसभा में बाहर भी हूँ तो मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन अगर वो 2024 का चुनाव नहीं लड़ पाते तो कांग्रेस के लिए ये बहुत बहुत बुरी खबर थी। आप माने या ना माने, पर अंदर से सच्चाई यही है कि जो कांग्रेस का कार्यकर्ता इस बुरे दौर में भी कांग्रेस के साथ जुड़ा रहा, उसमें 90% वो कार्यकर्ता है वो जो कहीं ना कहीं दिल से गांधी परिवार से जुड़ा हुआ है। अगर मैं झूठ बोल रहा हूं तो कमेंट में रखिएगा, अगर मैं गलत बोल रहा हूं, अगर मैं सही बोल रहा हूं तो कमेंट में लिखिएगा, क्योंकि मुझे तो जो भी मिला कांग्रेस का कार्यकर्ता जो टिका रहा कांग्रेस के साथ, वो यही आशा पे टिका रहा कि गांधी परिवार जब तक है तब तक कांग्रेस को कोई ख़त्म नहीं कर सकता। दूसरा पॉइंट, जो युवा को पार्टियों में, पार्टी में लाने की कोशिश की जा रही है, युवाओं को पार्टी में जोड़ने की कोशिश की जा रही है फिफ्टी अंडर फिफ्टी वाले फॉर्मूले से, उसका सूत्रधार कौन है? उसका सूत्रधार है राहुल गांधी। युवाओं के बीच कौन जा रहा है? राहुल गांधी। कोचिंग सेंटर के बाहर हो, खेतों में हो, कैंटीन में हो, बसों में हो, कौन मिल रहा है? राहुल गांधी। अब ऐसे में अगर उन युवाओं का जो हीरो है, जिसको अपना हीरो मान के वो कांग्रेस के साथ जुड़ रहे हैं, अगर वो हीरो इलेक्शन ही ना लड़ पाए, इलेक्शन लड़ने के लिए जो है वो योग्य ही ना हो, तो फिर उनके विश्वास को तो धक्का लगना तय था ना, क्योंकि वो तो उसमें एक प्राइम मिनिस्टर की छवि देख रहे हैं ना, वो तो मोदी का अल्टरनेट राहुल गांधी में देख रहे थे। पर जो चुनाव ही ना लड़ पाए उसको फिर कौन हीरो मानेगा, कौन उसका फॉलोअर बनेगा? तो ये दो चीज़ें ऐसी थी जिसकी वजह से मुझे लगता है राहुल गांधी का इस केस से आना बहुत ज़रूरी था। और ये हम जैसे बहुत सारे लोगों के दिमाग में बहुत पहले से ये बात थी कि अगर राहुल गांधी को राहत नहीं मिली सुप्रीम कोर्ट से भी, तो इन दो वर्गों को बहुत ज़बरदस्त झटका लगेगा। और जो कांग्रेस में जोश आया है, जिसमें से आप लोग भी कुछ ऐसे हैं, क्या काफ़ी लोग होंगे आप में से जो गांधी परिवार की वजह से कांग्रेस को फॉलो कर रहे हैं, कांग्रेस को पसंद करते हैं, आप भी उस हालत में अगर राहुल गांधी को राहत नहीं मिलती और तय हो जाता कि वो चुनाव नहीं लड़ेंगे, तो शायद आप में से बहुत सारे लोग भी जोश जो है वो उनका ठंडा हो जाता। आप सब लोग भी जो अभी जोश में बात करते हैं वो नहीं कर पाते। इसी तरह से जो कार्यकर्ता है, जो फील्ड में डटा रहा बुरे वक्त में भी कांग्रेस के साथ, अगर गांधी परिवार का कोई सदस्य अगुवाई ना कर रहा होता तो उसका जोश आधा रह जाता या फिर वो फिर से घर पे बैठ जाता जैसे पिछले नौ सालों से बैठा था।
इसलिए कांग्रेस के लिए बहुत ज़रूरी था कि राहुल गांधी कम से कम इस हालत में आ जाएं कि वो चुनाव में लड़ें, कांग्रेस का चेहरा हो। प्रधानमंत्री बने या ना बने ये उनकी अपनी पसंद है, ये वक्त के उसमें है, वक्त बताएगा कि प्रधानमंत्री कौन बनेगा कौन नहीं बनेगा। लेकिन चुनाव मैदान में उतरना उनका ज़रूरी था और कांग्रेस को लीड करना ज़रूरी था, ताकि कांग्रेस में जो नया जोश आया है वो किसकी वजह से है, वो राहुल गांधी की वजह से है ना, उस जोश को कायम रखना बहुत ज़रूरी था।
संविधान, लोकतंत्र और भारत के आम लोगों की ये जीत हो गई है। सिर्फ राहुल गांधी जी का जीत नहीं है, सारे भारत के जनता की जीत है और डेमोक्रेसी की जीत है और संविधान के उसूलों की जीत है। इसीलिए एक बहुत बड़ा फायदा देश के लोगों को हुआ है।
सदन में राहुल गांधी जी की नदारत अनुपस्थिति बराबर हमें महसूस होते ही रहते। कोई अगर काम में राजनीतिक कारणों से राहुल गांधी जी कहीं व्यस्त रहे अलग बात है, लेकिन सदन में राहुल गांधी जी की आने में पाबंदी, सदन में आने की अधिकार जब से छीन लिए गए थे तब सही मायनों में हम लोग बड़े दुखी थे।
ये तो था एक पहलू। अब दूसरे पहलू से या दूसरे नज़रिए से भी देखिए कि क्यों बहुत ज़रूरी था कांग्रेस के लिए राहुल गांधी की सज़ा पर रोक लगना। वो इसलिए कि एक बहुत बड़ा इवेंट कांग्रेस का इसकी वजह से इफेक्ट हो सकता था। अगर राहुल गांधी को सज़ा में राहत नहीं मिलती और तय हो जाता कि 2024 में वो चुनाव नहीं लड़ेंगे, तो कांग्रेस का मेगा इवेंट भारत जोड़ो यात्रा 2 उस पर बहुत इफेक्ट पड़ता। आप खुद सोचिए, राहुल गांधी भी खुद भी शायद इतने जोश से भारत जोड़ो यात्रा 2 नहीं कर पाते, क्योंकि जो आदमी चुनाव तक नहीं लड़ सकता वो लोगों की समस्याओं को सुन के उन्हें क्या सोल्यूशन कहता कि हम आपकी समस्या का ये समाधान करेंगे। और दूसरी बात, लोग भी क्यों उम्मीद उससे लगाते कि जिस चेहरे को आप चुनाव में देखेंगे ही नहीं। ऐसे में मैंने पहले भी कहा कि भारत जोड़ो यात्रा 1 के मुकाबले भारत जोड़ो यात्रा 2 ज़्यादा मुश्किल है, क्योंकि उत्तर प्रदेश, वेस्ट बंगाल, गुजरात ऐसे राज्यों से होकर गुजरनी है जहां कांग्रेस का बेस कमज़ोर है।
अब वहाँ अगर राहुल गांधी पे ये ठप्पा भी लगता है कि ये तो चुनाव लड़ ही नहीं पाएंगे, तो फिर लोगों का आना या लोगों का जुड़ना बहुत मुश्किल हो जाता है और कांग्रेस के अपने कैडर के अंदर भी वो जोश नहीं रहता, क्योंकि राहुल गांधी सिर्फ एक चेहरा नहीं है। राहुल गांधी के चेहरे पे लोग प्रधानमंत्री के उम्मीदवार का चेहरा देखना चाहते हैं, यानी मोदी के अल्टरनेट का चेहरा देखना चाहते हैं। अगर आप राहुल गांधी के चेहरे के ऊपर से वो चेहरा हटा दो तो फिर राहुल गांधी के साथ लोगों का जुड़ना मुश्किल है, क्योंकि अल्टरनेट देख रहे हैं ना सब लोग राहुल गांधी में कि मोदी नहीं तो राहुल गांधी, राहुल गांधी बेटर विजन दे रहे हैं, राहुल गांधी ज़्यादा पढ़े लिखे नेता हैं और ज़्यादा फ्यूचरिस्टिक सोच के नेता हैं और ये सांप्रदायिक लीडरशिप से छुटकारा दिलाने के लिए सबसे सही है। तो इसलिए मुझे लगता है कि राहुल गांधी, कांग्रेस और इंडिया तीनों के लिए ये फैसला एक संजीवनी का काम किया है। अब इस संजीवनी को कांग्रेस कितना भुनाती है ये कांग्रेस तय करेगी। जैसा मैंने पहले भी कहा कि राहुल गांधी प्रधानमंत्री बनते हैं या नहीं बनते हैं ये वक्त बताएंगे, ये हालात बताएंगे और खुद राहुल गांधी बताएंगे। लेकिन अभी लोगों की उम्मीद तो सबसे ज़्यादा राहुल गांधी पर ही है। युवा हो, बुजुर्ग हो या महिलाएं हो, सब किसकी तरफ उम्मीद लगा के देख रहे हैं? जो अल्टरनेट चाहते हैं, जो इस मौजूदा शासन से छुटकारा चाहते हैं, वो देख रहे हैं सिर्फ राहुल गांधी की तरफ। कहने को बहुत सारे लोग कहते हैं कि मल्लिकार्जुन खड़गे बहुत अच्छा ऑप्शन है प्रधानमंत्री के लिए, नीतीश कुमार है, ममता बनर्जी है, लेकिन असल हकीकत यह है कि जब आप इन सब को कंपेयर करेंगे तो राहुल गांधी इन सब से कहीं आगे हैं जो लोगों की उम्मीद पर खरा उतरेंगे। इसलिए मुझे लगता है कि ये फैसला जो कल हुआ उससे बड़ा फैसला फ़िलहाल कांग्रेस के लिए, उससे बड़ी खुशखबरी हो नहीं सकती थी कोई। फ़िलहाल इस वीडियो में इतना ही, लेकिन वीडियो को लाइक, शेयर और सब चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया। मेरे दूसरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए जिन्होंने अब तक नहीं किया, फिर रिक्वेस्ट कर रहा हूँ उसको सब्सक्राइब कीजिए। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ जाइए, उस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और एक अल्टरनेट रास्ता तैयार रखिए। नमस्कार।